एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, बसपा 2024 इलेक्शन के लिए अपना उम्मीदवार का टिकट जारी कर दिए हैं। Dalit मुस्लिम गठबंधन के हिसाब से बहन मायावती जी उम्मीदवार का टिकट दे रही है। लंबे अरसे के बाद जेएनयू में बापसा का जीत, एबीवीपी हर पोस्ट में हार गई है। 2024 इलेक्शन Bahujan समाज के लिए आर पार का लड़ाई है। खबर को विस्तार से जानने के लिए आप हमारा साथ जुड़े रहिए। अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए। Voice of people, voice of बहुजनों को बचाने के लिए आपका सब्सक्राइब बहुत जरूरी है। साथियों, बसपा सुप्रीमो बहन मायावती जी 2024 में अपने दमखम पर लड़ रहे हैं। हर कोई मनुवादी पार्टी गठबंधन करके लड़ रहा है, लेकिन बहन मायावती जी Dalit मुस्लिम का गठबंधन करके लड़ रही है। जैसे उत्तर प्रदेश में टिकट का वितरण हो रहा है, Bahujan समाज पार्टी Bahujan समाज को नजर में रखते हुए टिकट दे रही है। Maximum schedule caste, OBC and Muslim को बहन मायावती जी टिकट दे रही है। इनसे ये खबर मिलता है और पता चलता है Bahujan समाज पार्टी बहुजनों को कैसे राजनीति में आगे बढ़ा रही है। उत्तर प्रदेश में Dalit और मुस्लिम दोनों का गठबंधन मजबूती का साथ चल रहा है। इसीलिए समाजवादी पार्टी, कांग्रेस और बीजेपी Bahujan समाज पार्टी को डरे डर रहे हैं। 2024 में ये खेला होने वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में Dalit और मुस्लिम यूनाइटेड होकर 2024 का इलेक्शन लड़ रहे हैं। Dalit वोट लगभग 22% है और मुस्लिम वोट 20% है। दोनों का वोट मिल जाने से 40% और 41% हो जाता है। यानी ये दोनों कम्युनिटी का गठबंधन मनुवादी सोच रखने वाले पॉलिटिकल पार्टी को सरदर्द हो रहा है। जितने भी प्रत्याशी का टिकट अभी दिया गया है, उनमें से जनरल कैटेगरी को टिकट बिल्कुल नहीं दिया गया है। बहन मायावती जी दलितों को, ओबीसी को और माइनॉरिटी यानी मुस्लिम चेहरा को मैदान में उतार रही है। साथियों, 2024 इलेक्शन के लिए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, राजस्थान, उत्तराखंड, तमिलनाडु और जम्मू में बसपा अपना कैंडिडेट का टिकट डिक्लेयर कर दी है और टिकट दे चुकी है। इसलिए राजस्थान में Bahujan समाज का वर्कर उफान पर है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में मध्य प्रदेश का स्टेट प्रेसिडेंट, छत्तीसगढ़ का स्टेट प्रेसिडेंट गांव-गांव घूमकर कैडर कैंप चला रहे हैं। इस बार वेस्ट बंगाल में Bahujan समाज का पार्टी आज मजबूती का साथ काम कर रहा है। तमिलनाडु और जम्मू कश्मीर, वहां स्टेट प्रेसिडेंट एक भी दिन घर में नहीं रुक रहे हैं और दिन रात मेहनत कर रहे हैं 2024 आर पार का लड़ाई को जीतने के लिए। Dalit मुस्लिम गठबंधन उत्तर प्रदेश में रंग लाएगा। उत्तर प्रदेश ऐसा एक प्रदेश है जहां Bahujan समाज पार्टी का दबदबा है। 80 सीट में इस बार बीजेपी को सिंगल डिजिटल में रहना पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी उनका किए गए वादा से वो कुछ कर नहीं पाया। बीजेपी वर्तमान तारीख में घोटाला में फंस चुका है, जिसको कहते हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड घोटाला। यानी भारतवर्ष में आज तक इतना बड़ा घोटाला कभी नहीं हुआ। बीजेपी जितने भी वादा कर चुक किया था वो वादा बिल्कुल पूरा नहीं किया। 15 लाख वादा फेल हो चुका है, बुलेट ट्रेन फेल हो गया। हर कोई गांव को गोद लेने के लिए जो सपना दिखाए थे, आज वो गांव बदहाल है। नौजवान को नौकरी नहीं मिल रहा है, फार्मर असंतुष्ट है, महंगाई बढ़ गया है, यानी चारों तरफ बीजेपी घेर चुका है। बीजेपी में लीडर लड़ने के लिए डर रहे हैं। बीजेपी लीडर गांव जाकर वोट मांगने मांगने के लिए हिम्मत जुटा नहीं पा रहे हैं। टीवी मीडिया के बलबूते पर कितने दिन तक लोगों को ये गुमराह करते रहेंगे। साथियों, यूपी का Dalit मुस्लिम गठबंधन 2024 में रंग लाएगा और 2027 में जो स्टेट इलेक्शन होगा उस इलेक्शन में बीजेपी का हार सुनिश्चित होगा।
जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी न्यू दिल्ली में बसपा का परचम, हर सीट में एबीवीपी का कैंडिडेट हार चुके हैं। जेएनयू में बपसा मेहनत करने के बाद आज जेएनयू को नीला ही नीला कर दिए है। जहां जाओ अंबेडकरवाद, जय भीम का नारा जेएनयू में गूंज रहा है। ये बात कोई भी गोदी मीडिया आपको देखा नहीं रहा है। जेएनयू में बीजेपी समर्थक एबीवीपी का हार मतलब ये सिंबल दिखा रहा है कि आने वाला कल भारत में भी बीजेपी सत्ता से बेदखल होने की संभावना बढ़ गया है। इस बार जेएनयू में नीला झंडा, जेएनयू कैंपस नीला ही नीला हो गया है। जेएनयू में बपसा का जीत, जनरल सेक्रेटरी सेक्रेटरी पोस्ट पर प्रियांशी आयरा का जीत हुआ है, यानी Bahujan समाज का जीत है। जब से Bahujan समाज का लोग यूनिवर्सिटी जाने लगे, ओबीसी समाज का रिजर्वेशन यूनिवर्सिटी में मिलने लगा, उसी दिन से बपसा मजबूत होने लगा और आज बपसा बिना साधन से जेएनयू को अपना कब्जे में ले चुका है। यानी बाबा साहेब अंबेडकर का विचार में इतना मजबूती है, मनुवाद को हिलाकर रख देता है। जेएनयू जैसे यूनिवर्सिटी में दलितों का जीतना, जय भीम का नारा गूंजना, मनुवाद का खिलाफ बोलना, ये शुभ संकेत है। यानी आने वाला कल भारत नीला होने वाला है। उत्तर प्रदेश में बहन मायावती जी का हुंकार, Dalit मुस्लिम का गठबंधन, छत्तीसगढ़ का प्रेसिडेंट का दिन रात मेहनत, मध्य प्रदेश का प्रेसिडेंट कैडर कैंप में जो पागलपन, वेस्ट बंगाल में बसपा का कार्यकर्ता का त्यागपन, उत्तराखंड में हर दिन छोटा छोटा कैडर कैंप और राजस्थान में दलितों का ऊपर जो अत्याचार है उनको रोकने के लिए बसपा का संघर्ष, तमिलनाडु में द्राविड़ शेड्यूल कास्ट लोगों का यूनिफिकेशन और जम्मू कश्मीर में बसपा का हाथी का चाल मदमस्त है। यानी बीजेपी कमजोर हो रहा है। दादा साहब कांशीराम कहा करते थे, बीजेपी को हराना इजी है, क्योंकि ज्यादा दिन तक बीजेपी लोगों को धर्म का अफीम चखा नहीं सकता। सोशल मीडिया में जैसे दिन रात धर्म के बारे में डिस्कशन होता है, बीजेपी का काला चिट्ठा खुल रहा है, इसीलिए उनका धर्म का एजेंडा टाए टाए फुस हो चुका है। इसीलिए जो बात दादा साहेब कांशीराम कहते थे, आज वो सक्सेस होने की कतार पर खड़ा हो चुका है। कांग्रेस को हटाना बहुत मुश्किल था, क्योंकि कांग्रेस स्लो पॉइजन था। मेहनत करके दादा साहब कांशीराम ने कांग्रेस को भारतवर्ष में नंगा किया और बाबा साहेब अंबेडकर को भारत का सामने लाकर खड़ा कर दिया। इसीलिए आज बाबा साहेब अंबेडकर का विचार जेएनयू में पहुंच गया है। जेएनयू में बाबा साहेब अंबेडकर का थॉट नीला झंडा में जेएनयू भर जाना, बापसा का वापसी और बापसा का जीत, आने वाला कल भारत का संविधान का सुरक्षा का संकेत दे रहा है। बस सिर्फ Bahujan समाज को जगाना है, सोशल मीडिया का द्वारा जगाना है। आपका पास कलम है तो लिखिए, आपका पास मोबाइल है तो उठाइए, और आपका इलाका में जो अत्याचार हो रहा है Bahujan समाज का ऊपर, उनको सोशल मीडिया में पोस्ट कीजिए, क्योंकि हमारा पास कोई मीडिया ही नहीं है, Bahujan समाज का कोई मीडिया हाउस नहीं है। हमारा मीडिया मतलब सोशल मीडिया ही है। आज सोशल मीडिया का बलबूते पर हम भारत में अंबेडकर विचार को Bahujan समाज फैला रहे हैं। साथियों, आप कहीं भी एक टीवी खोलकर देखिए, जेएनयू के बारे में नहीं बताएगा। जेएनयू में एबीवीपी हार चुका है, कोई भी मीडिया इसके बारे में नहीं बता रहा है। जेएनयू में बीजेपी समर्थित स्टूडेंट फेडरेशन एबीवीपी का हार मतलब बीजेपी का हार है। जेएनयू में नीला झंडा होना मतलब Bahujan समाज का जीत है। इसीलिए इलेक्ट्रल मोदी मीडिया, गोदी मीडिया, प्रिंटिंग प्रेस मीडिया ये खबर को कवर नहीं कर रहा है। इसलिए मेरा Bahujan समाज, आपका ये जिम्मेदारी है सोशल मीडिया को, Bahujan समाज का मीडिया को, जो Bahujan समाज के बारे में बताता है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, कमेंट करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, ताकि Bahujan मीडिया, Bahujan समाज का सोशल मीडिया फले और फूले और बाबा साहेब अंबेडकर का विचार हर गांव में, हर कोने में पहुंचे। हमारा लड़ाई विचारों का लड़ाई है।
मीडिया, मुनि, माफिया को मनुवादी यूज कर रहा है। उनको काटने के लिए बस सिर्फ हमारा पास एजुकेशन ही एकमात्र साधन है और सोशल मीडिया ही एकमात्र साधन है। आपका पास मोबाइल है तो उनका इस्तेमाल कीजिए। आपको कलम चलाना आता है तो आप लिखिए, किताब बना डालिए, आने वाला कल वो इतिहास बन जाएगा। आपका इलाका में जो अन्याय और अत्याचार होता है उनको सोशल मीडिया में अपना मोबाइल का कैमरा में कैप्चर कीजिए और उनको मीडिया में हाईलाइट कर दीजिए, सोशल नेटवर्क में छोड़ दीजिए, ताकि हम Bahujan समाज को वो फोटो उठाकर चारों तरफ हम लोग फैला सकते हैं। क्योंकि हमें ना गोदी मीडिया हमारा Bahujan समाज के बारे में बता रहा है, ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ना प्रिंटिंग प्रेस मीडिया, कुछ भी मीडिया Bahujan समाज को के बारे में नहीं बताता है। नहीं तो आप जेएनयू जैसे यूनिवर्सिटी के बारे में आज भी आपको पता नहीं है। मनुवादी मीडिया हर वक्त Bahujan समाज का लीडर को चोर बताता है, बहन मायावती जी के बारे में अनाप शनाप बकता है, बहन मायावती जी का कार्यशैली को वो कभी भी लोगों का सामने नहीं आता लाता है, क्योंकि आज तमाम पॉलिटिकल पार्टी का एक ही लक्ष्य है, हर हाल में बसपा को रोकना है। बसपा के कारण मनुवादी पार्टियां चिंतित है। कांग्रेस, बीजेपी, बीजेडी, तृणमूल कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, हर कोई पार्टी चिंतित है। एक बात आप ख्याल, आप लोगों का ख्याल में आ रहा है ना नहीं, जब शिबू सोरेन का बेटा हेमंत सोरेन को मोदी का सरकार, बीजेपी सरकार का आदेश से अरेस्ट किया गया, भारत में कोई भी उनके लिए आवाज नहीं उठाए, सिर्फ ही सिर्फ शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब लोगों ही आवाज उठाए। आज अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट किया गया, हर कोई मनुवादी party, Congress, BJD, Aam Aadmi party, communist party, तमाम मनुवादी सोच रखने वाले पार्टी निंदा कर रहे हैं। तो कितना पातर अंतर होता है। जब कोई आदिवासी सीएम को अरेस्ट किया जाता है तो भारत में ऐसा कोई भी सामने नहीं आते हैं सुरक्षा उन, उनका एगेंस्ट बोलने के लिए। जब जनरल लीडर, मतलब कोई भी मनुवादी सोच रखने वाले लीडर को अरेस्ट किया जाता है तो सोशल मीडिया या पॉलिटिकल पार्टी यूनाइटेड हो जाते हैं। इससे पता चलता है यहाँ भारतवर्ष में schedule caste, schedule tribe, OBC and minority second class citizen है।
ये बात को Bahujan समाज समझ जाना चाहिए। यूनाइटेड होके 2024 इलेक्शन को लड़ना है और भारत का संविधान को बचाना है। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए और voice of people, voice of बहुजनों को बचाइए। हमारा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है आप लोगों को Bahujan समाज के बारे में बताना, हमारा महाज-, महापुरुषों का मिशन के बारे में बताना। बाबा साहेब अंबेडकर, दादा साहेब कांशीराम, बहन मायावती, छत्रपति शाहू जी महाराज, सावित्रीबाई फूले, ज्योतिबा राव फूले, कबीर, गुरु घासीदास, गुरु रोहिदास, फातिमा शेख, तमाम बहुजनों का मिशन को आपका पास पहुंचाना हमारा प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता है। Thank you. जय भीम।